19 नवंबर 2020 सुक्रवार को साल का अंतिम चंद्र ग्रहन लगेगा जिसका भारत में कोई प्रभाव नहीं है ये केवल उप्छाया ग्रहन है आपको भी अबगत करा देते हैं कि उप्छाया ग्रहन होता क्या है जब चंद्रमा प्रित्वी की वास्तिविक चाया में प्रवेस कि ये बिना ही बाहर निकल आता है उसे उप्छाया ग्रहन कहते हैं चंद्रमा जब धर्ती की वास्तिविक चाया में प्रवेस करता है तब ही उसे पुर्ण रूप से चंद्र ग्रहन माना जाता है उप्छाया ग्रहन को वास्तिविक चंद्र ग्रहन नहीं माना गया है भारत मे इसका कोई महत्व नहीं है, इसका कोई सूतक भी भारत में नहीं लगेगा और ना ही किसी प्रकार के धार्मिक कारियों पर चंद्रहन का प्रभाव पड़ेगा, केवल गर्ववती महिलाओं को साथानिव बरतने की आवसकता होगी, जैसे कि चाकू से कोई समान ना काटे और सोना भी नहीं चाहिए और इसके अत्रिक धार्मिक पुस्तके पढ़े गीता रामायान का पाठ करे, जिन जातकों की कुंडली में चंद्रमा, राहू से पिडित हो, केतु से पिडित हो या फिर चंद्रमा सनी के साथ 20 दोस उत्पन हो रहा है, तो ऐसे जातकों को चंद्रहन के दिन सफेद बस्तू का दान करना सुवफल कारक होता है, हजारी बाग से प्रदिपाठा की रिपोर्ट